हर्दोई से इस वक्त की बड़ी खबर रिष्टे को शम्शार करने वाली घटना सामने आई हर्दोई से बड़ी खबर तेन साल की मासूम बालिकस से रेप किया गया बच्ची के ताउने ही घटना को दिया है अंजाम किस कदर यहाँ पर रिष्टों को कलंकित किया गया है बच्चे की ताउने ही रेप की घटा को अंचाम दिया पीता की तैरीर के बाद मुकदमा दर्श किया गया हरदोही में इंसानियat को शमशार करने वाले रिष्टों को टलंकित करने वाली एक ख़बर सामने आई आरोपी की तलाश में पुलिस जुड गई है तीन साल की मासूम के साथ रेप की घटना को अंजाम दिया जाता है और उसके ताउ ने ही इस घटना को अंजाम दिया किस तरी किस रिष्टों को यहाँ पर कलंकित दिया जा रहा है आप साथ देख सकते हैं से रिष्टों को शर्मिशार करने वाली यह घटना सामने आयए जहां पर तीन साल की मासूम पालिका को अपनी हरवस का शिकार बनाया जाता हथा उसके पाउंने ही इस घटना को अंजाम दिया रिष्टों को कलंकित कर देने वाली हर दोई सी यह खबर हम आपको बता रहें है पिता की तेरीर पर मुकदमा दर्श कर लिया गया है, स्पी मौके पर पहुच गए है, घड़ना की जानकारी ली है, आरोपी की तलाश में पुलिस जुट गई है, तीन साल की मासूम बच्ची जिसको कुछ भी दुनिया के बारे में नहीं पता, जिसे कोई भी समझ नहीं है, उसको अपनी हवस का शिकार बनाया जाता है, और इसी खबर प्रजादा जानकारी पर हमारे सयोगी आलोग, हमारे शाद जूड़ चुके हैं, आलोग, तीन साल की मासूम बच्ची को के साथ रेप किया जाता है, ताउन नहीं इस घटना को अंजाम दिया, तो रिष्टों को कलंकित करने वाली ये खबर अक्केनी जिन से आपको बता रहा है, जहाँ पर तीन साल की मासूम बच्ची जिसको दुनिया की कोई समझ नहीं है, जिसे कुछ भी नहीं पता है, और उसको उसके साथ रेप किया जाता है, और बड़ी बात, ताउन नहीं इस घटना को अंजाम दिया, पिता की तहरीर के बाद मुकदमा दर्श कर लिया गया है, पुलिस आरोपी की तलाश में जुटी हुई है,